अब बात की जाए Ground Zero Live तो अब शुरू होने जा रहा है सलसला आपके हक काम की बात का Ground Zero Live इसमें हम आज आपको दिखाएंगे आपके मुद्दे की बात प्राइवेट स्कूल की मनमानी कैसे पैरेंट्स की परेशानी का सबब बन रही है स्कूल बस और स्कूल वैन कैसे मोटी रकम वसूल रहे हैं आज Ground Zero में होगा हर एक परिवार से जुड़ा ये खास मुद्दा इसके अलावा परताल करेंगे ओवर लुड़िट गाड़ियों की भी सड़क पर फरराटे से दोड़ रही हैं ये ओवर लुड़िट गाड़ियां यात्रियों की जिंदगी पर कहीं ये भारी न पड़ जाएं आखर लापरवाही किस-किस की है और हाँ स्ट्रीट लाइट की आँख में चौली बंद स्ट्रीट लाइट ने आपका भी जीना तो मुहाल नहीं कर दिया इस मुद्दे को भी उठाएंगे और अंधेरे को दूर भगाएंगे तो इन तमाम मसलों पर चर्चाएं भी हम करेंगे और जान लीजिए आज हमारे साथ ग्राउंड जीरो लाइफ पर कौन को जुड़ा हुआ है जबलपुर से सायोगी पवन पटेल हमारे साथ जुड़े हुए है अमिश शर्मा मुरैना के हालाथ से हमें अपडेट देंगे मुरैना के ग्राउंड जीरो बताएंगे अजय पटवाउ जैन से हमारे साथ जुड़े हुए है उनके पास भी चलेंगे क्या कहती है उनके Ground Zero की परताल और बहतरीन तरीके से उसे समझेंगे और सबसे पहले उसमों देखो जो सीधे आपकी जेब से जुड़ा हुआ है और आपकी जिन्दगी से जुड़ा हुआ है पैरण्स की पढ़ा का डाला जा रहा है जबलपूर में निजे स्कूलों की मनमानी के खलाफ शूरु हुई मोहिम के चर्चे हर जगा है लेकिन एक और मुद्दा है और वो है स्कूल बस और वेन के नाम पर वसूली जा रही है मोटी रकम अक्सर तस्वीर आती है कैसे स्कूल बस और वेन में क्रमता से जादा बच्चे ठूंसे जाते हैं नौनी हालों की जान से खिलवार किया जाता है स्कूल बस और वेन के नाम पर वसूलीं कि जारही है वो फीस नहीं है वर्लके विशुद्ध लूट है, कमाई का जरिया है अब जबलपोर पेरण्ट असूसियेशन ने इस मुद्धे के ख़लाब मौचा खोलने जारहा है मांग की जा रहे हैं कि स्कूल बस और वैन के नाम पर जो ये वसूली हो रही है उस पर ब्रेक लगना चाहिए एक एक वैन और स्कूल बस का अगर जो बड़ी स्कूलों का देखे हैं तो फिर दो हजार से लेके और धाई जार रपे तक रखा गया है क्या एक बस के एक चक्कर लगाने में यदि असी लोग सफ़र करते हैं तो क्या दो लाग पौने दो लाग रुपे देड़ लाग रुपे खर्च आ सकता है ये एक अलग लूट चल रही है इसके खिलाब लोगों को आवाद ठाहा चाहिए और माननी है कलेक्टर महुद से मैं अग्रह करना चाहूंगा कि इस विसे को भी विसेज दूर पर ध्यान रखा जाए और सीधे आपको लिए चलेंगे पवन हमारे सायोगी इस वक्त आपको नजर आ रहे होंगे पवन बहुत सारे इनिशेटिव लिए गए थे जबलपुर से ही खास तोर पर मनमानी को लेकर औ पर अब एक नए इनिशेटिव ये कि मोर्चा खोला जाए और वैन और बस के नाम पर ये वसूली चलेगी नहीं क्या कहती है आपकी ग्राउंड जीरो की पड़ताल जी जबलपुर में अगर बात करें तो तीन किलो मीटर पांच किलो मीटर की डिस्टेंस पर ही स्कूल है जबलपुर का दाइरह अगर बात करें तो लगबग सो किलो मीटर के दाइरे में जिसमें एक हजार सेंटिस प्राइवेट स्कूल है इसके अलावा सरकारी स्कूल साड़े 300 से ज्यादा हैं लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि स्कूल की फीस और यूनिफॉर्म किताबों के हलावा इस्कूल बस वैन ऑटो के नाम पर जिस तरह से वसूली की जाती है कि लगबग 20-22 दिन हर बच्चा इस्कूल जाता है लेकिन उसके बाद भी पैरेंट्स को के साथ में हैं नागरिक उपभुकता मार्क दर्शक मंच के सदस्य भी हमारे साथ मौझूद हैं हम सबसे पहले जानेंगे पैरेंट्स से किस तरह की परेशानी होती है इस्कूल बैन और आटो को लेकर बस को लेकर कि क्या समस्यां आती हैं कितनी फीस लेते हैं हमारे बच्चो में फीस तो ही फीस तो है सबसे पहले तो मेराफी सबसे पहले बीखिज का क्यों चीशने तो ये पैरेंट्स और क्या कहना चाहें किस तरह से चार्जीज लगना चाहिए उससे कही ज़्यादा मातर चार्ज लिए जाते हैं साते सात कहीं न कहीं हम ब्लैक मेल होते हैं स्कूल के थ्रू कि आपको इतने चार्जिस देने होंगे उसी पर हमको फीज देनी पड़ते हैं उसके इसकूलों का फीज जो है जस्टिफाइड नहीं है किसी भी तरह से क्योंकि वो स्कूल फीज जिस तरह का quality of education उसके according फीज आपने तो कई बार याचिकाएं लगाई है आपका खुद का एक संगिठन है पैरेंट्स का क्या अभी तक सामने आया है और आपकी तरफ से क्या मांग की जाती रही है देखें सबसे वहले बताने हैंगे कि हमारी याज का हाईकों में पैंडिंग है लिएगा च्छे वास से पावन ये ये चर्चा हम आगे दिखाएंगे वक्त की कमी बहुत शुक्रिया आपका ये आप लेकिन बाच्चीत करें आगे हम इससे दिखाएंगे तो ये तमाम वो लोग हैं जिन्होंने मूर्चा खुला है इस बात को लेकर किस तरह से मनमानी फीज वसूली जाती है धन्यवाद पवन का और अब हम अपने सिलसले को आगे बढ़ाएंगे ग्राउंड जीरो लाइफ कुछ लोग जो बास नहीं आते कभी गाडियों के गेट पर लटके बस हो वैन हो डगा मारवाहन हो और अब तो यही रिक्षा कभी यही हाल है तस्वीरे देखते जाएए जल्द पहुंचने की जल्दी है कितनी जल्दी है और यह जल्दबाजी कहीं भारी ना पड़ जाए मुरैना की अलग-अलग तस्वीरे देख लीजे कोई एक तस्वीर बयानी कर रही है आर्टी ओ मैकमा कहा है वो भी देख लीजें प्रदेश में ऑबल लोड़ेट बहानों को लेकर के कई घटना सामने आई हैं उसके बाद भी सासन और सासन कारिवाई नहीं करता है जिसका परणाम यह है कि आज भी खुल याम ऑबल लोड़ेट बहान चाहे यातरी बस हो या फिर छातरों की बैन हो या फिर एक्सा हो वह आज कल भी फर्राट एसे सड़कों पर दोड़ रहे हैं मेरे पीछे आप देख रहे हैं जिस तरीके ते यह जो छातरों को लेकर के जा रही है इसमें भी आपको नजर आ रहे हुँगे चार से पांच छातर और इदर दूसरी ओर देखोगे तो आपको तमाम चात्र नजर आ जाएंगे ये बेट कर रहे हैं कि इनकी स्थूली बाहन आएगा उसके बाद ये अपने घर पहुंचेंगे लेकिन ये जो कारिवाई तब तक ही सीमित रहती है परिवान और आईटियो विवाग की जब कोई बड इस तरीके की गटनाय बार बार सामने आती है इसका पढ़ाम ये है कि सिर्फ चार से छे दिन तक ही ये कारिवाई नजर आती है अब देखना होगा कि खबर दिखाए जाने के बाद आखिर ये बस संचालक हैं और जो ऑबल लोडेट पहानों के उपर बैठके सब यात्रा कर करने बाले लोग हैं वह उनके खलाब क्या कारवाई करेंगे या एक देखने वाली बात होगी अमित देखिए कारवाई आटियो के द्वारा निरुंतर की जाती रही है पहले भी जुनमाना आटियो ने किया है अभी भी स्कूल वेन से बच्चों को सुरक्षित रखने के सं करेंगे तो विसमें ट्राफिक की कारवाई कापी अच्छी चल रही है और लगातार इसमें चलानी कारवाई कर रहे हैं और फास्तों से जो वीडियो भी जो मुझे देखने को आया है उसमें कुछ बसेज भी ओवर्लोड देख रही है कुछ जो और जो लोडिंग छोटे व करवाई होने की आवशकता है मैं थाना पुरवारी जो भी वीडियो आया है मैं उनको बेज भी रहा हूँ और यह इस पर करवाई सक्छे-सक करवाई होगी और सीधे हम आपको ले आए हैं मुरेना अमिश शर्मा की रिपोर्ट भी आपने देखी अमिश शर्मा इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हुए भी हैं ग्राउंड जीरो का जाइज़ा भी आपने देखा किस तरीके किस सित्या अमिश बड़ा हास्यासपद लगता है एक त आ गया है कहीं कोई किसी गाड़ी में ओवर्लोडिंग है नहीं इतने एक्शन और कारवाई वो कर रहे हैं कोई तो जूट बोल रहा है अमिश अब बिल्कुल देखिए जो अधिकारियों का जिस तरीके से बयान सामने आया है उससे तो ऐसा ही लगता है कि ओवर्लोड बाहन जिले में चल भी नहीं रहे हैं लेकिन जो हकीकद है ग्राउंट जीरो पर अगर देखा जाये तो हकीकद यह है कि प्रति दिन हर बाहन देखा जाए चाहे तो इरिक्सा हो या फिर आन किसी बाहन की बात की जाए मेरे पीछे पहले आपको दस्मीर दिखा दू एक बार जिस का मुख की कारण यह है कि जो बड़े घटना क्रम सामने आते हैं उस समय तो कारिवाई देखने को मिलती है चार से छे दिन तक बड़ी ही कारिवाई होती है ऐसा लगता है कि अब और जो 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 जिम्मिदार अधिकारी है उन्हें वो पिछले बार वाली कारवाई ही याद है क्योंकि ऐसा नहीं है कि कारवाई कहीं हो रही है हो रही है तो आदितन लोग इस तरह से लटक कर ओर लोड़िट गाड़ी में जाएंगे नहीं बहुत धन्यवाद आपका इस तमाम जानकारी के लिए से होगी अमित विस्तार से जानकारी दे रहे थे और अगला एक और पून मामलाः रात के अंदीरे में आंख में चॉली में चॉली छोड़िए स्ट्रीट लाइट मंदारों की तरह आंखें बंद करुके खड़ी हो जाए स्ट्रीट लाइध की बत्install को घोज जाए जम्मेदारों चाहिक consig का का मैं आप लोग। अंधेरे में हाथ से कडर सताता है उजयन के हम आपको हाल दिखाते हैं जी उजयन पूरे दुनिया के टाइम मेनेजमेंट पहले यहां से सीखा जाता था कैसे स्ट्रीट लाइट यहां बंद पड़ी है नगर निगम के दावों की पोल खोल रही है देवास रोड हो इंदौर हो आगर रोड हो मक्सी रोड हो स्ट्रीट लाइट बंद पड़ी नजर आएंगे जिम्मेदार बारिश का रागल आप रहे हैं बंद स्ट्रीट लाइट की खबर लगते ही महापौर को मैदान में उतरना पड़ा कि वो जिन सहर के इस्टेट लाइटे लगातार बंद हो रही है क्योंकि मांसुन का सीजन है और ऐसे में इस्टेट लाइटे काफी समय से बंद भी पड़ी है और ठेकेदार जो होते हैं वो उनकी उनका काम जिम्मेदार यह नहीं कर सकते हैं आब इस वक्त जो हैं बंद लेकिन जिस तरीके से अधिकारियों की जिम्मेदारी है कि जितनी भी शड़के हैं चाहे फिर वह स्राइब सिटी का शेत्र क्यों नहीं जगा जगा इस्टेट लाइट बंद पड़ी है क्योंकि हम लगातार देखते आ रहा है कि समस्च्याओं का सामना करना पड़ रहा है एसे मत्व प्रदेश में अधिकतर जगे यही समस्च्या को सामना लेखने को मिल रहा है अजेपट वा न्यूचेटिन मटप्रदेश नहीं अभी तो बारिश का टाइम है और हवा की जोक्यों वगरा भी चलना है जिसके कारण से लूज कनेक्शन वगरा भी हो जाता है देखने में जाता है कि अधिकारी जो लाइट उदानने हो जो समय पर ध्यान निदेपाते हैं मेंटेनेंस पर यह दो कमी होगी इसको मैं अश्यूखाद लेकिए लेकिन उसलिया हमारे सारे अधिकारियों को फुरी टीम को लेकर के में स्वेयम उच्जियं की सुड़कों पर जहां पर इस्टी लाइट है बंती हमने समने चालू करते बाहर है आपने हम देखा कि सब लाइट है बंती तो फ़िए जाल की डिगाल किरने कारण केवल टोटने कारण यह उनको लेतर के इसी प्रकार सारे सेर्ट के लाइट को देखेंगे और तुरंद चालू करें और सीधे उजयन से सायोगी आजया इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए है कितने हैरत की बात है पूरी दुनिया जहां पहुंसती है जो धार में एक मुख्याला बनने वाला है मद्यप्रदेश का वहां स्ट्रीट लाइट नहीं जल रही है आजये कि देखिए 12 जोति लिगों से महा काली स्वर बंदीर है यह पर जो क्या है कोटा से आने वाले लोगों या इंदूर से आने वाले हों या फिर मक्सिस आने वाले लोगों जैसे ही शेर में घुषते है तो अंधेरा दिखता है इस्टेट लाइट बंद रहती है यह सबसे हो जाती है लेशजर निगम के दोरां टेंटर किया जाता है नई लाइट को लेका चले और यहां यढेर बनती उनको चालू कराने का कारिба हमने कई जेगे पर जाकर देखा अधिक तर लाइटर बन मिली हमारे साथ में कुछ खेत्रवासी है उन्से बात करेंगे शर्मा जी जिस तरीके से चलिए भग की कमी है आजाय मैं आपको रोक रहा हूं आगे आप यह चर्चा हम दिखाएंगे और ग्राउंड जीरो लाइव में इतना ही नमस्कार